सावन के चौथे सोमवार पर बन रहा है बहुत ही शुभ संयोग। सावन के चौथे सोमवार पर इस विधि से करें पूजा। सावन के चौथे सोमवार पर इस समय करें रुद्राभिषेक। अधिक मास होने के कारण इस बार सावन में चार या पांच नहीं, कुल आठ सोमवार व्रत हैं। तीन सावन सोमवार बीत चुके हैं। अब चौथा सावन का सोमवार इकतीस जुलाई को है। आपको बता दें कि इस बार सावन के चौथे सोमवार के दिन रवि योग बन रहा है। मान्यता है कि सावन के पावन महीने में शिवजी धरती पर विचरण करते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को सुनते हैं। आपको बता दें कि इस साल सावन में आठ सोमवार पड़ रहे हैं। इसके साथ ही इस बार 19 साल के बाद ऐसा संयोग बन रहा है कि सावन उनसठ दिनों तक रहेगा। सावन के चौथे सोमवार पर रवि योग बन रहा है। साथ ही इस दिन रुद्राभिषेक के लिए शिववास भी है, लेकिन ये सुबह जल्दी ही खत्म हो जाएगा। ऐसे में चलिए जानते हैं सावन के चौथे सोमवार पर रुद्राभिषेक का शुभ मुहूर्त कब है और सावन के इस चौथे सोमवार के दिन किस खास विधि से पूजा करें। बता दें कि इस बार सावन का सोमवार रवि योग में है। इस दिन रवि योग सुबह पांच बजकर बयालीस मिनट से लेकर शाम छह बजकर अट्ठावन मिनट तक है। इसके अलावा विष्कम्भ योग सुबह से लेकर रात ग्यारह बजकर पांच मिनट तक रहेगा। फिर प्रीति योग शुरू हो जाएगा। रवि और प्रीति योग को बहुत ही शुभ माना जाता है। सावन के चौथे सोमवार पर इस विधि से करें पूजा। सावन के चौथे सोमवार पर सुबह स्नान के बाद व्रत और शिवजी की पूजा का संकल्प लें। सुबह शुभ मुहूर्त में किसी शिव मंदिर में जाकर या घर की शिवलिंग पर ही विधि पूर्वक पूजा करें। गंगाजल या दूध से शिवजी का अभिषेक करें। इसके बाद भगवान शंभु को चंदन, अक्षत, सफेद फूल, बेलपत्र, भांग की पत्तियां, शमी के पत्ते, धतूरा, भस्म और फूलों की माला अर्पित करें। इसके बाद शिवजी को शहद, फल, मिठाई, शक्कर, धूप दीप अर्पित करें। शिव चालीसा का पाठ करें और सोमवार व्रत कथा का पाठ करें। आखिर में शिवलिंग के समक्ष घी का दीपक जलाएं और भोलेनाथ की आरती करें। सावन के चौथे सोमवार पर रुद्राभिषेक का समय इकतीस जुलाई को शिववास प्रातः काल से लेकर सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट तक है। ऐसे में जिन लोगों को सावन के चौथे सोमवार पर रुद्राभिषेक करना है, वे सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट से पहले करा सकते हैं। इस दिन शिववास नंदी पर है। सावन के चौथे सोमवार पर इस विधि से और शुभ मुहूर्त पर पूजा करें। महादेव की कृपा आप पर छप्पर फाड़ के बरसेगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। नमस्कार।